Right hey guys what's up everybody, आप सबका वेलकम है मेरे इस चैनल में। मेरा नाम है saarvendra और मैं यहाँ मैनिपुलेशंस क्रिएट करता हूँ, फ़ोटोज़ क्रिएट करता हूँ, फ़ोटोज़ एडिट, रील्स सारी चीज़ें हैं, तो आप इस चैनल को ज़रूर चेकआउट कर सकते हैं। और अगर आप यहाँ नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना मेरे इस चैनल को, बहुत सारा कंटेंट रहता है इसके ऊपर और आपको रील्स भी देखने को मिल जाएगी, थोड़ा एंटरटेनमेंट भी रहेगा। सो स्टार्ट करते हैं आज के एडिट के साथ। जो आज की एडिट है वो ये वाली एडिट है और आपने बीस हज़ार लाइक्स इस पर कंप्लीट कर दिया and thanks a lot for this. यहाँ पे इसका ये आफ्टर एंड बिफोर देख सकते हैं आप। इसमें आपको जस्ट कट करनी पड़ेगी सबसे पहले इमेज बहुत अच्छे से, और इजी होता है, कोई ज़्यादा टीडियस टास्क नहीं होता है। मेरे चैनल पे tutorial है, बहुत पहले डाल रखा था मैंने, अराउंड हो गए होंगे उसे छः से सात महीने, लेकिन वो tutorial आपके लिए परफेक्ट काम करेगा अगर आप फ़ोटोशॉप में वर्क करते हैं तो। और अगर आप picsart में तो आप तौकीर भाई का देख सकते हैं tutorial, कोई भी यार बहुत अच्छे बनाते हैं भाई, तो आपको वहाँ से कटिंग का आ जाएगा ईज़िली। सो, यहाँ से स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले एडिट में और picsart पे जाते हैं। अभी तक अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो आप जाके जल्दी से सब्सक्राइब कर लें। यहाँ सबसे पहले जो फ़ोटोज़ रहेगी वो रहेगा आपका बैकग्राउंड। जो बैकग्राउंड मैंने यहाँ क्रिएट कर रखा है, और फ़ोन को रोटेट कर लेता हूँ, तो यहाँ बैकग्राउंड मैंने जैसे क्रिएट कर रखा है तो आपको कोई प्रॉब्लम आएगी नहीं, ईज़िली आप सारी चीज़ें रख सकते हैं। हर चीज़ इसमें पहले से ब्लेंडेड हैं, तो आपके लिए ज़्यादा वर्क करने का कुछ है नहीं। ये डायरेक्ट आपके लिए एक बीजी रेडी है, जैसा कि सारे बंदे मांगते हैं कि यार बीजी रेडी दिया करो, तो यार बैकग्राउंड ये अब रेडी ही रहेंगे सारे, क्योंकि आधे बंदों को कुछ चीज़ आधी नहीं है, उसमें रह जाता है थोड़ा बहुत, तो उसके लिए मैंने सोचा था। सो यहाँ पे ऐड करते हैं अपने आप को, तो ऐड अपने हिसाब से कर लेना आप कि जो वो पीछे वुल्फ है तो वो अच्छे से हाइड हो जाए और आपके, आप भी अच्छे से एडजस्ट हो जाएं। तो यहाँ कहीं परफेक्ट लगेगा। सो यहाँ सही लग रहा है बिल्कुल, ठीक है। अब इसके बाद यहाँ से आपने टिक कर देना है। टिक करने के बाद जो आना है ऐड फ़ोटोज़ में आना है और इसमें दे रखा है मैंने ये स्नो का png, तो ये जहाँ भी आप लगाओगे अपने लेग्स के पास तो ये स्नो में कवर कर देगा उस जगह को, देखिए तो वो ईज़िली ब्लेंड हो जाएगा उसमें स्नो का। तो ये इसी का ही एक पार्ट था जो मैंने कट कर रखा था, लेकिन अच्छे से ब्लेंडिंग बना रखी थी कि जहाँ भी, जैसे मैं जहाँ पे बैठा हुआ हूँ तो वो वाला ब्लेंड भी क्रिएट नहीं हो रहा है, इसकी वजह से वो ब्लेंड भी क्रिएट हो जाएगा। यहाँ पे आप देखिए, तो यहाँ बिल्कुल अच्छे से ब्लेंड हो गया प्रॉपरली और विद इन ए सेकंड में। तो ये ये जो ब्लेंडिंग pngs रहती हैं ये ज़रूर डाला करो, कई बंदे मिस कर देते हैं जब डाउनलोड करते हैं तो यार ये वाला बहुत ही क्रूशियल पार्ट होता है। मैंने बंदों की एडिट में देख रखा है जो टैग करते हैं मेरे को, हैशटैग saarvendra आप सब यूज़ कर सकते हैं मेरे तक फ़ोटो पहुंचाने के लिए, क्योंकि मैं वो हैशटैग फॉलो करता हूं तो जितनी भी पोस्ट उस हैशटैग में आती हैं तो वो मेरी फीड में आ जाती हैं। तो जितनी भी मैं फीड में देखता हूँ तो मैं लाइक और कमेंट कर देता हूँ उन पर और बताता हूँ कि क्या इम्प्रूव कर सकते हैं। सो आप भी यूज़ कर सकते हैं उसे। सो यहाँ से नेक्स्ट जो है उसमें एक और चीज़ है, वो है ये वाला, इसे कहेंगे बेस लाइट के अकॉर्डिंग से, क्योंकि ये थोड़ा आपका जो भी कलर वलर होता है इसे अच्छे से ब्लेंड कर देगा आपके लिए। थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ता है इससे, ज़्यादा नहीं पड़ता। अगर मैं जूम करके आपको दिखाऊं तो यहाँ आप देख सकते हैं एक लेयर सी आ जा रही है ब्लैक पे, तो वो मैट कलर हो जा रहा है। तो मैट करने के लिए मैंने ये लेयर यूज़ कर रखी थी क्योंकि मेरे कपड़ों पे लाइट कहीं से फॉल हो रही है, तो उस लाइट को मिमिक करने के लिए मेरे को एक ये लाइट बनानी पड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ से टिक कर देते हैं। अब जो ये हो गया ये काम ख़त्म, यहाँ सेव। अब आते हैं सीधा लाइट रूम में। सो यहाँ से लाइट रूम में इंपोर्ट कर देते हैं इसे जल्दी से, और यहाँ ये ओपन हो गई इमेज, ठीक है। तो अब जो कलर ग्रेडिंग का सेक्शन है इस इमेज में वो थोड़ा आपको समझना पड़ेगा अच्छे से, क्योंकि इसी में ही सारी गेम है। यहाँ से आपको टेम्परेचर डाउन करना है, जितना आप डाउन करेंगे आपको उतना ब्लू मिलता जाएगा, तो ज़्यादा भी डीप ना जाए। और यहाँ से वाइब्रेंस इंक्रीज़ कर देनी है आपने, और यहाँ आके कॉन्ट्रास्ट को भी इंक्रीज़ करना है, ठीक है। जब आप कॉन्ट्रास्ट इंक्रीज़ कर देंगे तो ब्लैक्स को कर देना थोड़ा ओपन और वाइट्स अपने अकॉर्डिंग एडजस्ट कर लेना। और जो शेडो रहती है उसे भी ओपन कर सकते हैं अगर आपको फेस ब्लैक नहीं चाहिए तो। तो यहाँ पे मैं शेडो ओपन करूँगा थोड़ी सी। हाइलाइट्स आपको डिटेलिंग कितनी चाहिए बैकग्राउंड में, मेरे को तो ज़्यादा डिटेलिंग चाहिए होती है क्योंकि सब देखते हैं। तो यहाँ से एक्सपोजर भी एडजस्ट कर देते हैं, थोड़ा सा ही बढ़ाएंगे। टेम्परेचर भी थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देते हैं, ज़्यादा नहीं। टेंट के अकॉर्डिंग देखना है हल्का सा, जो मेरे को चाहिए होता है माइनस टू माइनस थ्री का चाहिए, क्योंकि मेरे को ग्रीन कलर थोड़ा चाहिए होता है इमेज में। तो अब यहाँ से वाइब्रेंस लो कर देता हूँ, तो जो मेरी फ़ोटो है उसके अकॉर्डिंग के कलर यहाँ आ चुके हैं। लेकिन अब जो वुल्फ के गले में है वो क्या बोलेंगे उसे, रिंग, तो उसको थोड़ा पॉप करने के लिए आप लूमिनेंस डाल सकते हैं, सैचुरेशन इंक्रीज़ कर सकते हैं। रेड कलर के मैंने शूज़ पहन रखे हैं तो उसको थोड़ा पॉप दे सकता हूँ, नहीं भी चलेगा। ये मेरे हिसाब से मैजेंटा कलर के अंदर आ जाएगा। हाँ, मैजेंटा में आ गया है थोड़ा सा शिफ्ट से, तो इसमें मैं कम कर देता हूँ क्योंकि मेरे को वहाँ पे ज़्यादा फोकस नहीं डालना है अपने जूतों पे, मुझे डालना है मोस्टली वुल्फ के रिंग है जो वो परफेक्टली दिखनी चाहिए, और जो उसके मुंह से स्मोक निकल रहा है अगर आप नोटिस करेंगे तो ये वाली चीज़ भी मैंने ड्रॉ कर रखी है, वुल्फ के मुंह से जो स्मोक आ रहा है, तो मुझे ये चीज़ें दिखानी है इस पिक के अंदर। और जो ये नेक में पहन रखा है तो ये भी मैंने ड्रॉ कर रखा है, कहीं ऐसा स्टॉक है नहीं, तो ये मुझे खुद ही क्रिएट करना पड़ा और खुद ही डालना पड़ा। सो यहाँ अकॉर्डिंग ह्यू भी आप एडजस्ट कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जब आप आएंगे नीचे विनेट में, आपको विनेट करना है क्योंकि ये इमेज बिना विनेट के सही नहीं जाएगी, क्योंकि जो नीचे का पोर्शन है यहाँ का आप देख सकते हैं, तो ये हाइड रहना चाहिए। अगर हाइड नहीं रहेगा तो डिस्ट्रैक्शंस क्रिएट होंगी और अच्छा नहीं लगेगा। क्लैरिटी थोड़ी सी डालिए, ज़्यादा नहीं, क्योंकि जब आप Instagram पे फ़ोटो अपलोड करते हैं तो क्लैरिटी की वजह से आपकी फ़ोटो ख़राब हो जाती है। बहुत कम बंदे ही जानते हैं ये चीज़। एकदम से इतना भी ना चले जाएं, ज़्यादा से ज़्यादा पाँच दस की लिमिट में रहेंगे तो सही रहेगी आपकी इमेज। और टेक्सचर्स, और अगर आपको जानना हो कि अपलोडिंग टाइम कौन सा बेटर रहता है तो उसके लिए भी मैं वीडियोस बना सकता हूँ, तो प्लीज़ ज़रूर कमेंट कर देना। और ये वीडियो यहाँ कंप्लीट हो चुकी है और इसे सेव टू डिवाइस कर देते हैं। And thank you and lots of love and peace.